28 साल का Freddy गिनवाला एक दांतों का डॉक्टर था। वह बहुत संकोची स्वभाव का था और इसलिए लोग उसे भोंदू भी समझते थे। Freddy के बचपन में ही उसके पिता ने उसके सामने उसकी मां की गोली मारकर हत्या कर दी थी। तभी से Freddy ऐसा हो गया था और उसमें कॉन्फिडेंस की बहुत कमी थी। इसी कारण से कोई भी लड़की उसकी गर्लफ्रेंड बनना पसंद नहीं करती थी और वह जिंदगी में खुद को बेहद अकेला महसूस करता था। उसने मैट्रिमोनियल वेबसाइट पर भी पिछले पाँच साल से एक प्रोफाइल बना रखी थी, लेकिन अभी तक उसके लिए कोई भी रिश्ता नहीं मिला था। इस सब के बावजूद Freddy एक बहुत एफिशिएंट डेंटिस्ट था और अपने पेशेंट्स को बहुत अच्छे से ट्रीट करता था। साथ ही गरीब पेशेंट्स का भी फ्री में इलाज कर दिया करता था। एक दिन Freddy के क्लिनिक में कायनाज नाम की बेहद खूबसूरत पेशेंट आती है। Freddy उसे देखते ही उसके प्यार में पड़ जाता है। हालांकि कायनाज शादीशुदा थी, लेकिन वह भी Freddy को पसंद करने लगती है। कायनाज का पति रुस्तम बहुत ही क्रूअल था। वह अक्सर कायनाज को मारता पीटता था। धीरे धीरे कायनाज और Freddy के बीच नजदीकी बढ़ने लगते हैं। दोनों एक दूसरे से अपनी जिंदगी की अंतरंग बातें भी डिस्कस करने लगते हैं और एक दूसरे को बेहद प्यार करने लगते हैं। एक दिन रुस्तम ने कायनाज को फिर से मारा था। तंग आकर कायनाज Freddy से बोली कि रुस्तम को जान से मार दे, इससे वे दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रह सकते हैं। Freddy इसके लिए तैयार हो गया। एक दिन उसने जॉगिंग करते हुए रुस्तम को अपनी तेज रफ्तार गाड़ी से टक्कर मार दी। इससे रुस्तम की मौत हो गई। इसके बाद Freddy कायनाज के फेवरेट चीकू लेकर उससे मिलने उसके घर जाता है, लेकिन वहां उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। उसे लगा था कि कायनाज अब उसकी हो चुकी है, लेकिन वह देखता है कि कायनाज अपने बॉडी बिल्डर बॉयफ्रेंड रेमंड के साथ रोमांस कर रही थी। Freddy कायनाज से पूछता है कि यह सब क्या है। कायनाज बताती है कि उसने Freddy को यूज किया है, उससे अपने पति को मरवाया ताकि वह अपने बॉयफ्रेंड के साथ रह सके। यह सब सुनकर Freddy बहुत दुखी हो जाता है। साथ ही कायनाज और रेमंड उसे धमकाते हैं कि अगर किसी को कुछ बताया तो वे पुलिस को बता देंगे कि Freddy ने ही रुस्तम का मर्डर किया है। उनके पास उसके खिलाफ सारे सबूत भी थे। Freddy उनका विरोध करता है तो रेमंड उसे मारता है और घर से निकाल देता है।
अभी भी Freddy बहुत गुस्से में था। वह उनके साथ माइंड गेम्स खेलने लगता है। वह फोन करके कायनाज को झूठ बोलता है कि उसके घर में उसने जहरीला सांप छोड़ दिया है। कायनाज और रेमंड सारा घर ढूंढने लगते हैं, लेकिन कोई सांप नहीं मिलता। इससे बदला लेने के लिए रेमंड Freddy के एकमात्र दोस्त हार्डी को चुरा लेता है। हार्डी एक कछुआ था। साथ ही रेमंड उसके दरवाजे पर उसे डराने के लिए एक गोली रख देता है। फिर कायनाज और रेमंड कछुए हार्डी का सूप बनाकर पी लेते हैं और Freddy को फोन करके यह सब बता देते हैं। अपने दोस्त की मौत के बारे में सुनकर Freddy और दुखी हो जाता है। इसके बाद Freddy उन दोनों से बदला लेने का फैसला करता है। पहले वह कायनाज के घर में घुसकर उसके फोन से अपने फोन पर एक मैसेज भेजता है, जिसमें लिखा था, अगर किसी को बताया कि रेमंड ने तुम्हारी कार बोरो की है तो तुम्हें जान से मार देंगे। फिर Freddy एक बेघर आदमी को पैसे देता है और कहता है कि पुलिस को बताए कि उसने Freddy की कार को रुस्तम को टक्कर मारते हुए देखा था। वह आदमी पुलिस को जाकर यह सब बताता है। इससे पुलिस Freddy को थाने में बुलाकर पूछताछ करती है। Freddy डरने की एक्टिंग करता है और पुलिस को बताता है कि कायनाज और रेमंड ने उसकी कार बोरो की थी और पुलिस को कुछ भी बताने से मना किया था, नहीं तो उसे भी जान से मार डालते। यह कहकर Freddy पुलिस को कायनाज का मैसेज भी दिखा देता है जो उसने खुद भेजा था। साथ ही सीसीटीवी की फुटेज भी दिखाता है जिसमें रेमंड उसका कछुआ चुरा रहा था। यह सब देखकर पुलिस अब कायनाज और रेमंड को फोन करके थाने आने के लिए बोलती है। उधर Freddy उन्हें फोन करता है और कहता है कि फार्म हाउस में आकर उसे सॉरी बोलें, नहीं तो वह पुलिस को सब कुछ बता देगा, जबकि वह पहले ही सब कुछ बता चुका था। साथ ही वह यह भी कहता है कि एक बड़ा सा सूटकेस भी ले आएं, उसे कुछ सामान रखना है। कायनाज और रेमंड कहते हैं कि यही मौका है, Freddy को रास्ते से हटा देते हैं। वे उसे मारने का प्लान बनाते हैं और फार्म हाउस आ जाते हैं, लेकिन Freddy अपनी पैंट में एक गन छुपा लेता है। मौका पाकर कायनाज उसकी गन चुरा लेती है और उसके माथे पर गोली मार देती है।
लेकिन गन खाली थी। तभी Freddy टार्च निकालता है जो वास्तव में तासीर थी। वह कायनाज को उससे इलेक्ट्रिक शॉक देता है, जिससे वह बेहोश हो जाती है। इसके बाद रेमंड उसे मारने लगता है। Freddy उसे भी इलेक्ट्रिक शॉक देकर बेहोश कर देता है। जब दोनों की आंख खुलती है तो देखते हैं कि Freddy ने उन्हें अपनी बेसमेंट वाली लैब में बांध रखा होता है। फिर वह बिना बेहोश किए एक एक करके उनके सारे दांत निकाल देता है। दोनों दर्द से तड़पते रहते हैं और आखिर बेहोश हो जाते हैं। अंत में Freddy उन दोनों को एक जगह ले जाकर जिंदा ही दफन कर देता है। उधर जब पुलिस देखती है कि कायनाज और रेमंड पूछताछ के लिए थाने नहीं आए तो वे उन्हें फोन करते हैं, लेकिन बार बार मिलाने पर भी उनका फोन नहीं लगता। इसलिए पुलिस वाले उन्हें ढूंढने उनके घर जाते हैं, लेकिन वहां भी कोई नहीं था। पुलिस के लोग जब सीसीटीवी चेक करते हैं तो देखते हैं कि कायनाज और रेमंड बड़ा सा सूटकेस लेकर गाड़ी में बैठकर कहीं निकल गए थे। पुलिस वाले अनुमान लगाते हैं कि शायद दोनों देश छोड़कर भाग चुके हैं, और हो न हो उन दोनों ने ही रुस्तम का मर्डर किया था, जैसा कि Freddy ने बताया था। इस तरह मास्टरमाइंड Freddy अपना बदला भी ले लेता है और अब पुलिस कभी उस पर शक भी नहीं करेगी। तो दोस्तों, यह थी kartik aaryan की मूवी Freddy की पूरी कहानी। धन्यवाद।